नमस्कार। और क्या सुनना चाहेंगे आप मुझसे? अगर मान लीजिए मैं गब्बर सिंह होता, अपना डाकू गब्बर सिंह शोले वाला, तो मैं सांभा से सवाल करता, अरे ओ सांभा, कितने गोल ठोके रे भारत नेपाल पे? सांभा ऊपर से कहता, सरदार पूरे 8 गोल। <laughs> मतलब 8 goal against the best team in the world. ओ भाई साहब, ये तो अजब गजब ही खेल हो गया भैया। <laughs> मतलब इसके बारे में क्या बोलना चाहेंगे? टॉक्सिक फैंस किधर है, दिख नहीं रहे हैं। <laughs> भैया पूरा मजा लेंगे क्योंकि बहुत ऊंची ऊंची उड़ान भरे थे लोग, है ना। तो हम तो फिर बोलेंगे इसके ऊपर। मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, मतलब कि बड़े बड़े महापुरुष, लेजेंड्स, बड़े बड़े संत मुनि हमारे कहते हैं एक बात कि कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है लाइफ में, बहुत आवश्यक है और बहुत अच्छी बात है। लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस, तौबा तौबा तौबा, ओवर कॉन्फिडेंस कभी नहीं रखना भैया, न तो 8 गोल खाना पड़ता है। <laughs> अभी चलो मैं ज़्यादा नहीं लेता हूँ, किसी के बारे में नहीं बोलना चाहिए, लेकिन देखिए बात ऐसी है कि हम जब पहला मैच हारे तो बहुत हमको भी दुख हुआ, लेकिन एक चीज़ थी कि जो हारे हमने एक्सेप्ट किया कि हाँ हम हारे हैं, ठीक है, हम हारे, हमने एक्सेप्ट किया, हमने बुरा खेला, कॉन्फिडेंस नहीं था हमारे पास, स्वाभाविक सी बात है। बहुत लोगों ने मजाक उड़ाया, बहुत मजाक उड़ाया कि अरे देखो ये बनेंगे, ये जाएंगे वर्ल्ड कप में, ठीक है, मतलब ठीक है, नहीं खेला था हमने अच्छा, बेकार खेला था। और हाँ, ये जो नेपाल के अगेंस्ट भी भारत ने 8 गोल भले मारे, लेकिन ओवरऑल आप गेम देखेंगे तो काफ़ी कमियां हैं इस गेम में। ये एक indian football फैन के दिल से एक बात मैं कहना चाहूँगा, मेरे दिल से, कि ओवरऑल गेम में काफ़ी कमियाँ थी। अच्छाई भी हुई तो 8 गोल मिले, लेकिन कमियाँ थी, अगर वो कमियाँ नहीं होती तो मे बी 15 गोल से ऊपर हो सकते थे। तो मैं क्या कहना चाहता था भाई कि बहुत हमारा मजाक उड़ाते थे लोग, है ना, कि हार गए तो भैया ऐसा है, हार के जीतने वाले को ही बाजीगर कहते हैं <laughs> है ना, और बाकी तो सब कारीगर है। <laughs> तो ऐसा हुआ कि भाई मैच की अगर आप बात करें तो शुरू में से ही मतलब वो था, है ना, अपने हिमांशु झांगरा तो शुरू से पीछे पड़ गए थे, आज तो फोड़ूंगा गोल में। <laughs> और गोगोई भाई और पूरी टीम भैया, पूरा टीम एफर्ट है, पूरी भारतीय football टीम का एफर्ट है, पूरी टीम की प्रशंसा है। ऐसा नहीं कि कोई गोगोई भाई बहुत अच्छा खेले या हिमांशु जांगरा भाई अच्छा खेले या ब्रिजेश भाई अच्छा खेले, ऐसा नहीं, सब अच्छा खेले। सबका होता है ना, सबका साथ होता है तभी सबका विकास होता है, वरना तो फिर महामिलावट होती है। इसलिए जो है ना, बात यही है कि जीत तो गए हैं और बहुत सही है कि हमने जो कमबैक किया कि पहले मैच में जो कॉन्फिडेंस की कमी लग रही थी हमको, वो हमने जो एक लेवल अप किया, वाह। यही हम हर बार चाहते हैं कि भैया मतलब हमेशा कॉन्फिडेंट रहो ना, क्या एक मैच में ऐसा बिल्कुल सो जाते हैं अपन <laughs> फिर उसके बाद वापसी करते हैं, फिर ना फैंस का धीरे धीरे जगाते हैं, हाँ भैया अभी हम हैं, अभी हम जिंदा हैं। तो ऐसा नहीं करो यार।
और मैं एक और चीज़ बोलना चाहूँगा, ये जो टीम हारी हमसे, हमारे पड़ोसी देश, हमारे पड़ोसी मित्र, जिनको हम हमेशा गले लगाने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उधर से बस मतलब वही कमेंट्स में हमारे खिलाफ बगावत, हमारे खिलाफ नफरत, यही देखने को मिलती है, सुनने को मिलती है। तो असल में हार का कारण ही है, है ना, ये खुद की खुद को ही नजर लग गई, ये है बात, ठीक है कि है ना, वो हवा में उड़ उड़ जाए रे <laughs> तो नीचे आता है फिर, है ना, वो आया। इसलिए मैं एक बात सीधी सीधी बताना चाहूंगा कि भारत में है ना, बहुत कम लोग football फॉलो करते हैं, indianfootball मतलब बहुत कम लोग करते हैं, सच बात है। लेकिन जितने करते हैं ना, यहाँ से करते हैं, यहाँ से, ठीक है, दिल से football फॉलो करते हैं, not indianfootball नहीं बोलना, football रिस्पेक्ट देना, ये सब आता है, ठीक है। लेकिन जो हमारे पड़ोसी मित्र है जो हमसे हारे हैं, ये football के नाम पे नफरत, हेट यही करते हैं और कुछ नहीं करते। तो they are not real football fans. जो football फैन होता है ना, वो अपोनेंट्स की भी उतनी इज्जत करता है और अपनी टीम की भी उतनी इज्जत करता है। तो अपनी टीम की भी इज्जत नहीं करते आप, तो क्यों बताता हूं, मैच खत्म होता है तो आपके ही कंट्री के जो लोग हैं कमेंट में बोलते हैं मैच फिक्सिंग। इसका मतलब आप पता है क्या बोल रहे हैं? आप बोल रहे हैं आपकी टीम से खेलने वाला खिलाड़ी देशद्रोही है, क्यों मैच फिक्स कर लिया अपने देश के लिए। मतलब आप अपने खिलाड़ी को देशद्रोही बोल रहे हैं। मतलब कल को आपकी आर्मी कहीं किसी देश के अगेंस्ट लड़ाई कर रही, वो हार जाए, इसका मतलब वो देशद्रोही है <laughs> उसने वो फिक्स कर लिया वॉर, ऐसा होगा? नहीं होता मेरे भाई ऐसा, है ना। अपने लोगों पे भरोसा करना पड़ता है सबसे पहले। हमारी टीम हारती है ना तो भी हम हमारे खिलाड़ी पे भरोसा करते हैं कि नहीं कोई बात नहीं, हो सकता है कि कुछ कमियां हैं, सुधारेंगे, आगे आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। हम भी बहुत बुरा बुरा लेते हैं, हम भी उधर गए थे तो हम भी हारे थे फ्रेंडली मैचेस में हमारी नेशनल टीम, लेकिन हम सपोर्ट देते हैं, हारेंगे जीतेंगे क्या है भैया, लेकिन भरोसा तो रखो अपने खिलाड़ियों पे। तो ये चलिए, ये मैं संदीप माहेश्वरी सर बनने लग गया हूँ <laughs> लेकिन मैं एक चीज़, एक अच्छी बात है ना, ये संस्कार सीखिए, नहीं आते हैं तो भारत आइए, यूनिवर्सिटीज़ है, एडमिशन लीजिए। और <laughs> अभी मैं पूरे मैच में हंसा ही हूँ, मतलब मैं यूँ बैठ के देख रहा था, थोड़ी देर में बोलो यार अब मैं हंस रहा हूँ <laughs> मतलब india इतना इजी ऐसा हलवा के मैच था, कोई ऐसी था एम ही जीत गए 8 गोल, यूं हो रहे गोल, मतलब बैठे बैठे हंस रहा हूँ, कोई वही नहीं है। <laughs> तो भैया यही मैच का क्या, अब गोल की क्या बात करूँ, 8 गोल के बारे में कितना बात करेंगे भैया, 8 गोल के लिए 8 घंटे लग जाएंगे। तो आपने मैच देखा ही है, तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि भैया है ना, एक सबक मैं देना चाहता हूँ हर उस इंसान को जो ओवर कॉन्फिडेंट होके अपनी लाइफ को जीता है, कि भैया ओवर कॉन्फिडेंट कभी ना रहें किसी भी क्षेत्र में, ठीक है। अपना जो लेवल है उसको देखें, ठीक है, और अपोनेंट्स को कभी भी कमजोर ना समझें। दुश्मन को अगर आपने समझ लिया है ना बालजी <laughs> तो आपके बाल काट देगा वो। इसलिए कभी भी दूसरों को ऐसा ना समझे कि ये ऐसा है वैसा है। हम भी नहीं समझते भैया, हमने बोला ही नहीं कि हम नेपाल के अगेंस्ट ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे। मैंने तो नहीं बोला था, क्योंकि मैं किसी का ऐसा नहीं करता। हाँ, लेकिन मेरे को भरोसा था कि india टीम जीत जाएगी, जीत गई। इसलिए मेरे को बहुत ज़्यादा मैं ऐसा ओवर एक्साइटेड हो गया हूँ कि जीत गए हो, जीत गए उत गए नहीं। ये मैं उन लोगों को बोलना चाहता हूँ जो उड़ते हैं ना यूं सुपरमैन बनना चाहते हैं, उनको बोल रहा हूँ कि हाँ अब सीखिए, ठीक है। रिस्पेक्ट indianfootball भी, रिस्पेक्ट अपने फुटबॉलर्स भी, और रिस्पेक्ट football कुल मिला के ना, अपोनेंट्स की भी इज्जत होती है और अपने प्लेयर की भी इज्जत होती है। ये करना सीखें और इसी तरह अपनी लाइफ में खुश रहें। और हम यही चाहेंगे कि भारत जो है वो फाइनल में पहुंचे और फाइनल देखेंगे फिर क्या होता है। बाकी हम तो यही चाहेंगे कि अच्छा खेले, क्योंकि आज भी जो मैच हुआ उसमें कई वीकनेस दिख रही थी, तो ये सब चीज़ें दिखेगी। As an Indian football fan दिल खुश होना चाहिए, सेटिस्फैक्शन नहीं मिला। 8-0 मारने के बाद भी सेटिस्फैक्शन नहीं मिला, मतलब कि कमियां हैं, तो उनको सुधारने की बात है। और बस यही कहना चाहेंगे, आप आपके ओपिनियन जरूर दीजिए। और बस मैं यही आशा करता हूं कि हमारे जो पड़ोसी मित्र देश के जो टॉक्सिक फैंस हैं, अगर वो कुछ सबक लिए होंगे तो कमेंट्स में कभी भी गंदगी नहीं फैलाएंगे। और गंदगी फैलानी है तो आप फ्री है, फैलाओ गंदगी, कुछ नहीं होता है ना। भारतीय लोगों को अगर ये गंदगी फैलाने से फर्क पड़ता ना तो हमारा स्वच्छता अभियान इतना अच्छा नहीं चलता। <laughs> स्वच्छता अभियान के हम बहुत पुराने खिलाड़ी रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप गंदगी फैलाइए, हम स्वच्छता करते रहेंगे, ठीक है। तो भारत वर्सेस नेपाल के बारे में आपकी जो भी ओपिनियंस है वो आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।